वो तुम्हारी सुधी लेगा और उस संकर से, उस मुसिबत से, उस कठिन हालाद से तुम्हें बाहर निकालेगा, आज के दिन में इनके नए रास्तों को खोले, आज के दिन में इनके सारे काम संपन होने पाए, आज के दिन में प्रभू नए अपॉर्चुनिटी इनके जीव से बात करना चाहता हूं कि हो सकता है इस समय आप मुस्किल हालातों से होकर गुजर रहे हूं, कठिन हालातों से होकर गुजर रहे हूं, मुस्किल समय आपके जीवन में चल रहा हो, तो आज परमेशुर का वचन आपको उत्साइद करता है, परमेशुर का वचन आपको उत्सा जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है यहुआ भला है संकट के दिन में वहद्रणगर ठहरता है और अपने शर्नागतों की सुधी रखता है आमीन दोस्तों यहां पर परमेश्व का वचन एक ऐसे समय की बात करता है मुश्किल समय की कठिन समय की बात करता है कि जब किसी के जीवन में मुश्किल हालात आएं कठिन हालात आएं तो उसे एक सबात का ध्यान होना चाहिए उसे इस बात पर भरोसा रखना है कि परमेश्व मेरा दिर्डगड़ है इस मुस्किल के हालात में, इस कठिन हालात में परमेशर ही मेरा वो गड़ है, मेरी वो चटान है, मेरा वो किला है, जहां मैं सुरक्षित रह सकता हूं, इस कठिन हालात में केवल परमेशर ही है, वो दिर्डगड़ है, जहां मैं चुप सकता हूं, जो मेरा स स्थान बन सकता है परमेशुर ही है जहां से मुझे सहायता मिलेगी इसलिए उस व्यक्ति को क्या करना चाहिए उसे परमेशुर की सरण में चले जाना चाहिए और जब वो परमेशुर की सरण में आएगा तो परमेशुर उसकी सुधी लेगा और सुधी लेने का मिंस है वो भला परमेशर है वो प्रेम करने वाला परमेशर है अपने लोगों के लिए कारियों को करने वाला परमेशर है संकट के दिन वो दिर्डगर ठहरता है और अपने सरनागतों की सुद्धी रखता है दोस्तों आज सुबह में मैं आपको उसाइड करना चाहूंगा यदि आप संकट से होकर गुजर रहे हैं, मुस्किल हालातों से होकर गुजर रहे हैं, कठिन समय से होकर गुजर रहे हैं, तो आपको यही करना है, जो यहां पर नहुम सला दे रहा है, क्या दे रहा है, कि इस सम में आप परमेश्व के करीबी में चले जाओ, क्यों चले जाओ, क्योंकि वो मजबूत गड़ है, क्योंकि वो एक द्रड़ गड़ है, जिसे कोई भेद नहीं सकता, वो एक किला है, जिस पर कोई चड़ाई नहीं कर सकता, आप लोग जानते हैं, पुराने जमाने में क्या उनके गड होते थे, किला होते थे, उसके चारों तरफ बड़ी-बड़ी दीवारे होती थी, वो एक गुप्त स्थान पर होता था, ताकि कोई भी उसका भेद न ले सके, ताकि कोई भी वहां तक पहुंच न सके, जुद भी हो तो भी कोई वहां पहुंच न सके, उस पर हमारा परमेशुड है हमें कोई दिल्डगड बनाने की जौरत नहीं है जैसे राजा महाराजा बनाया करते थे हमें कोई किला बनाने की जौरत नहीं है जहां हम अपने आपको सुरक्षित रखें नहीं हमारा परमेशुड ही स्वयम हमारा दिल्डगड है वो दिल्डगड परमेशुड है जब कभी उस राजा पर रोधी लोग चड़ाई करते थे यह पिर दूसरे राजा युद्ध के लिए आते थे जब उन्हें चारों तरफ से घेर लेते थे तो वे सारे लोग अपने किला में सुरक्षित रहते थे सारी परजा के लोग अपने उस गड़ के अंदर छुप जाते थे उसमें वो आ जाते थे यही परमेशुड का वचर हमें सिखा रहा है कि संकट के दिन तुम परमेशुड की सरण में चले जाओ उस दिल्डगड के अंदर चले जाओ उस किला के अंदर चले जाओ परमेशुर के करीवी में जाकर उससे प्रात्ना करना है, उस द्रडगर के अंदर चले जाना है, उस किला के अंदर चले जाना है, जो मजबूत है, वो आपकी सुधी लेगा और आपको इस समय से बाहर निकालेगा, इस कठिन समय से, इन कठिन हालातों से, इन मुश्किल हालात उसी प्रभव आपको बाहर निकालेगा, तो प्रभव आपको इस वचन के द्वारा बहुत आयत स्यासिश दे, आमीन. दन्यवाद. ठीक हो गया, और इसके लिए ईश्वर को बहुत भू धन्यवाद देती हूं, और पीके मसी, पीके ब्रादर और अमरिता मसी और उसके पूरे टीम को बहुत भू धन्यवाद देती हूं, जय मसी की. सो हम प्रभु ये श्मसी का इस सुन्दर सी सुभा में धन्यवाद करते हैं, मैं आशा करती हूं, आप सब आनंदित हैं, खुश हैं, और आप सब ने प्रभु के वच्चन को सुन कर आशीश पाई हैं, सो आईए मिलकर हम प्रातन करें. धन्यवाद धन्यवाद करते हैं, स्वर्ग में विराजमान हमारे प्यारे पिता, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं, पिता आप अच्छे हैं और आप भले हैं, You are good father Lord Jesus, thank you father, thank you father, धन्यवाद पिता, प्रभु आज के इस पूरे दिन को हम आपके हाथों में देते हैं, हम स जितने भी भाई, बहन, बच्चे, नौजवान, बुज़र्ग लोग इस प्रातना में शामिल हैं, उन सब को पिता हम आपके सामर्ती हातों में देते हैं, और हम चाहते हैं परमेश्वर आज के दिन में आप हमें गाइट करें, ज्यान बुद्धी समझ दे प्रभू, अपने अनुसार चला हैं, आपकी इच्छा परमेश्वर हम चाहते हैं मेरे पिता हमारे जीवनों में पूरी होने पाए प्रभू, आप हमारा हाथ पकड़ कर प्रभू हमारे संग-संग चले परमेश्वर पिता, आपका वचन कहता है कि मैं तुम्हारे संग-संग चलने वाला परम इश्र हूँ। मैं धनिवाद करती हूं कि आपने हम सब को एक साहियक के रूप में पवित्रवातमा बिया है अधनिवाद करती हूं हौली स्पिरिट आपकी प्रेजिंस के लिए कुदा आपकी उपस्तिती प्रभु यह धनिवाद करते हैं केक को प्रभू इस समय हर प्रकार की गलत बातों से अजाद करें प्रभू नेगेटिव थाट्स नेगेटिव बाते डिस्टरब करने वाली बाते डाइवर्ट करने वाली बातों को येशु मसी के नाम से कैंसल आउट करते हैं प्रभू हर रेक के ऊपर आपके होली स्पिरेट का कंट्रूल हो हर रेक के ऊपर प्रभू इस समय होली स्पिरेट का कंट्रूल हो thank you father thank you father lord you are good father you are our strength lord Jesus you are our strong hold Jesus lord father thank you father thank you father lord we praise you lord Jesus thank you lord धनेवाद करते प्रभू कि प्रभू आप अच्छे हैं मेरे परमेश्वार आप हमारी ताकत हैं हमारा द्रड़ थेर भ्रीशक्त अब आटर्थ हैं अपने लोगों के प्यार करते हैं। आपके भलेपन को अपने जीवन में देख सके खुदा कि आप कैसे अपने लोगों के लिए भले है प्रभू ये शुमसी इनके आने जाने में इनके काम करने में इनके घर में रहने में इनके बच्चों के लिए प्रभू सब में प्रभू आज के दिन में आप अपनी भलाईय पाये दिखाए तो इनकी सोच समझ और इनकी कल्पनाऊ से परे हैं अपनी भलेपन को आप इनके जीवन में दिखाए अपनी भलाईयों को सब्सक्राइब आपके परमिश्वर, इनके जीवन के हर एक छेत्र में हैं प्रबु बच्चों के लिए प्रबु आपका फेवर चाते प्रभू नौजवानों के लिए आपका favor चाते उनके life के हर एक situation में आपके favor को चाते परमिश्य पिता आपके support को चाते आपकी strength को चाते आपकी सामर्थ को चाते प्रभु जी और आज का दिन प्रभू आपके लोगों के लिए सामर्थ भरा होने पाए प्रभू तेरे लोग बल में और सामर्थ में बढ़ते जाएं मेरे प्रभू जी पिता जब उन्हें लग रहा है कि वो कमजोर हो रहे हैं निराश हो रहे हैं ठकावा महसूस कर रहे हैं अकेला महसूस कर रहे हैं निराश और दुखी है पिता संकटों में है प्रभू मुसीबत में है प्रभू प् प्रिता परमिश्वर विरोध में सामना कर रहे हैं, हताश है प्रभू, ऐसे समय में प्रभू, इस शन में प्रभू, इस पल में प्रभू, अपने लोगों का आप द्रिरगर ठहरे कुदा, यह आपके शनगत हैं, यह आपके बेचे-बेचिया हैं, प्रभू जिन्नोंने आप के हाथ को थामा है अपने पिता के हाथ को थामा है और प्रभू तु इनका द्रडगर ठहर मेरे प्रभू येश्यू थैंक यू फादर लॉर्ड पिता मैं दूआ करती हूँ जितने लोग बहुत जादा फाइनेशली स्ट्रॉगल कर रहे हैं पिता आप उनके फाइनेशल प्र प्रभू अंडिस्टैंड करने के लिए आप इने प्रभू सामर्थ दे प्रभू ताकि इनका रिलेशन अच्छा होने पाए पिता परमिश्वर प्रभू इनके फ्रेंड्स के साथ में इनके रिलेशन खराब है प्रभू सब कुछ सवरने में आप साहता करें प्रभू जी क कि प्रभू अपने लोगों को हर प्रकार के संकट से दूर कर पिता, घर से जब बाहर ये निकलते हैं, मेरे प्रभू आने जाने में साहिता करें, प्रभू इनके ट्रास्फर होने में साहिता करें, इनके प्रमोशन होने में साहिता करें, इनके एक स्टेप आगे बढ़ने में इनकी साहता करें, जितने लोग कमपुटेटिव एक्जाम की तैयारी करें, प्रभू उसमें सेक्सिस होने में आप उनकी साहता करें, जितने बच्चे पढ़ने में वीक हैं, उनकी साहता और मदद करें, परमेश्व पिता, मैं प्रात्न करती पिता, विशेश रूप से पर जो छोटी बात को ले कर बहुत ज़्यादा निए डिप्रेस over two equal Hai 상황 ंब्ध Argentine करक्व शॉप कर childhood उन्य बातों को दूर करता पी ता उन्ंद E संकत है फबstate dal सारे ट्रैप से परमेशों ने बचाएं मेरे कुदा और प्रभू उन्हें सोचने समझने की बुद्धी दे अपने पैरंस को अंडिस्टैंड करने की बुद्धी दे कुदा तेरे नस्दीकी में बढ़ने में प्रभू उन्हें बुद्धी दे परमेश्यों पिता और खुदा हर प्रकार के दुष्ट के ट्रैप से प्रभू उन नौजवानों को यंग्स्टर्स को प्रभू बच्चों को आप बचाएं परमेश्व पिता खुदा आपके हातों में प्रभू इन भाई बहनों के बच्चों को देते खुदा आज जो जाल में फसे हैं प्रभू एडिक्श पाईगी और प्रभू आज प्रभू उन बच्चों को आप आशीज दे और प्रभू तु भला है तु कहते हैं कि तु भला है तेरा वचन कहते हैं तु भला है प्रभू अपने लोगों के लिए उनके बच्चों के लिए प्रभू तु भला है और तु उनका मजबूत गड़ है परमिश्वर मैं धन्यवाद करती खुदावन थैंक यू लॉड फादर प्रभू हर एक वो निराशा जो आपके लोगों को मृत्यू के ओर लेकर जा रही है उस येश्यू के नाम से हम उस निराशा को दूर करते खुदा प्रभू क्योंकि तु आशा का परमिश्वर है तो उमीद आशा का परमिश्वर है खुदा और प्रभू तुने कहा तेरे आशा अंत में पूरी होगी yes my lord father thank you jesus मेरे प्रभू आज जितनी भी प्रात्न विंतिया आई है येश्यू मसी के नाम से पिता वो पूरी होने पाए प्रभू जितने लोगों ने तेरी और अपनी प्रभू जी इसके इलर्जी हो गई है पिता परमिश्वर डिहाइड्रेशन हो गया है कुदावन इंडाइजेशन हो गया है पिता परमिश्वर और प्रभू बहुत कुछ बीमारिया जो इनके शरीरों में है BP, sugar, thyroid की बीमारी मेरे कुदा येश्यू के नाम से वो सारी बीम नश्थ होने पाएं मेरे प्रभू पानी से होने वाली बीमारिया एश्यू के नाम से नश्थ होने पाएं खुदा आप अपने लोगों को चंगा करें खुदावन, thank you father, thank you father, thank you jesus, thank you father, धन्यवाद, आपके लोग चंगे हो गये है, be healed in the name of jesus, be healed in the name of jesus christ, चंगे हो जाओ इश्यू के नाम से, चंगे हो जाओ इश्यू के नाम से, आप अपने मन में इस बात को कहें, प्रभू हम अपनी चंगाई को receive करते हैं, अब ग्रहन कीजिए बुले प्रभू, I receive my healing, thank you father, be healed in the name of Jesus, thank you father, you are our strength our stronghold Lord father thank you father, धनेवाद करते प्रभू, सब कुछ आपके हाथों में सौबते हैं इस सुभा को, इस दिन को और चाहते हैं, प्रभू, आज आप इने support करें, दुर घटनाओं से बचाएं, धोके से बचाएं प्रभू जी, और प्रभू, हर प्रकार के नुकसान से प्रभू आप इने बचाएं प्रभू इने आपके लहू में छिपाते आपके स्वर्गदूतों के पहरे में प्रभू इन भाई बहनों को इनके परिवार के हर एक सदस्य को रख धन्यवाद करते हैं, प्रभू जितनी सेवाकारियों में हमारे साथ सहबागिए हो रहे है युनुन अंहे आपके राज्ये में बोया है उन्हें आफ fulfillवंत करें पिता धन्यवाद करते हैं यो ही हम तेरी महिमा प्रशन सा और बढ़ाई करते रहें और तेरी नाम की तारीफ करते रहें धन्यवाद पिता, we praise your father because you are wonderful God, thank you Jesus Lord, धन्यवाद के साथ प्रातना येश्यू के नाम से मांगते हैं, आमेन, आमेन, और आमेन, यदि आपने वचन और प्रातना से आशीश पाई है, हमारे साथ में सुभा और शाम की प्रातना में शामिल होई है, प्रभू के अस्चरे कर्मों अपने लाइफ में आप देखने पाएंगे, आप अपनी गवाहियों को जो येश्यू मसी ने प्रातना के माद्यम साब के जीवन में किया है, हमें भेजे, ताकि जब आपके गवाही लोग सुने, तो उनके जीवन में आश्चरे कर्म होने पाए, वो भी आशिशित होने प से की.